रोताद जी लाचे नरीब परखंड करते का दिगराम पुरन्दुगा में आज दो साल को भले ची बात है कि बर्साथ होने के कारण सलावदीन अनसारी को घर के चारो तरफा पानी गिर जाने के कारण सलावदीन अनसारी के घर गिर पड़ा सलावदीन अंसारी जैसे और 10 गरिब बैखती हैं जिनका घर बरसात के करना गिर पड़ा और सलावदीन अंसारी ने इसका एफोर्ट वीडियो साहब को दिया कि बाढ़ के करना हमारा घर गिर पड़ा उसमें हमारे चावल दाल बकरी भाइस तमाम चीजे बरबाद हुएं तब वीडियो साम में सभी को अस्वासन भी दिये कि आपको जल्दी मुआजा देल दिया जाएगा सलावदीन अंसारी को लेकिन अभी तक मुआजा नहीं मिला अब की क्या दिकत है अब अस्कूल परने जाने में क्या दिकत होती है पानी हलमे के जाने में दिकत हता है, और किता उता भीज जाता है, और कपार पर लेकर जानना पड़ता है, और यहां पर पानी हो जाता है. तो आपको गिरने का डर रहता है? जी. इसको लेकर आप किसी के पास गए थे, अधिकारी के पर? अब रहे हैं, तो आप चाहते हैं और जब भी नहीं कर देगा, कर देगा पानी को, अब तक नहीं हुआ है, तो आप क्या चाहते हैं? मैं अमर्जित कुमार चाहता हूँ कि जल से जल सलावदीन अंसारी को मुगजा मिले कि वो अपने घर बना कर अपने घर में रहे और सरकारी आवास को छोड़ दे कारण को अहां बहुत सारे तब कुलिफों को सामने करना पड़ रहा है वीडियो दखने वाले सभी दर्शकों से अपिला कि प्रखंड विकास पदादिकारी राजेश कुमार का मोबाईल नमबर 94-42-49-49 परकॉल कर दबाव बनाए ताकि सलावदीन अंसारी को घर गिरने का मुवजा जल से जल मिल सके मैं अम्मर जीत कुमार गरामपुर सदोकर जल रहतास राज्य बिहार इंडिया नाट के लिए